Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ जो सबको काफ़ी पसंद आने वाली है, चाहे कोई भी हो, बड़े हो या फिर बच्चे हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आलू को कट कर लेना है। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे आलू का छिलका नहीं उतारूँगी। फ्रेंड्स, आलू का जो छिलका होता है ना, अगर अक्सर हम उतारते हैं और फिर इसकी सब्ज़ी बनाते हैं, लेकिन आज यहाँ पे आलू का छिलका नहीं उतारूँगी क्योंकि आज यहाँ पे बनने जा रही है बहुत ही स्पेशल सब्ज़ी। तो बस बने रहे वीडियो में और एंड तक ज़रूर देखना, बहुत ही स्पेशल सब्ज़ी आज हमारी बनके तैयार होगी। तो बस मैं यहाँ पे छिलकों के साथ ही आलू को काटते जा रही हूँ और सभी आलू को इसी तरीके से मैं काट के तैयार कर लूँगी। तो बस फ्रेंड्स, आलू का जो छिलका होता है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन होता है। तो हम वैसे तो उतारते थे हैं आलू के छिलके को, बट नहीं उतारना चाहिए कि, और आज मैं उसी तरीके से बना रही हूँ सब्ज़ी, क्योंकि पहले के लोग हैं ना और जो गाँव में ऐसे ही बनाते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा और देसी स्टाइल में आपके साथ aalu ki sabji की ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ, बहुत ही डिफरेंट तरीके से, क्योंकि वही तरीका हम खा खा के बोर हो जाते हैं। तो आज मैं कुछ अलग बना रही हूँ और बहुत पसंद भी आएगा सबको। कुकर के अंदर बना रही हूँ फटाफट, ज़्यादातर कुकर के अंदर ही बनाती हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट करना अच्छा नहीं लगता। तो बस मैंने यहाँ पे कुकर के अंदर तेल डाल दिया, उसमें डाल दिया जीरा और उसमें डालेंगे दो कटे हुए प्याज, दो कटी हुई हरी मिर्ची। कर लेंगे सभी चीज़ों को अच्छे से फ्राई जब तक कि प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, क्योंकि प्याज के बिना सब कुछ अधूरा होता है। तो प्याज को फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसका फ्लेवर अलग होता है और इसके फ्लेवर से ही हमारी सब्ज़ी टेस्टी बनती है। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे हमारे कटे हुए आलू और आलू को भी कर देंगे फटाफट से अच्छे तरीके से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे वीडियो को थोड़ा फास्ट मोड पे कर दिया है ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। बहुत ही फटाफट झटपट तरीके से आपको बहुत ही एक अच्छी रेसिपी का पता चल जाए। तो बस मैंने मसालों में देखे तो आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दी है, छोटी वाली चम्मच नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको पसंद है। और लाल मिर्ची पाउडर एक छोटी चम्मच और धनिया पाउडर भी डालूँगी एक छोटी चम्मच। बस यही मसाला मेरा यहाँ पे रहेगा और कर देंगे अच्छे तरीके से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुकर के अंदर बहुत ही जल्दी सब्ज़ी बन जाती है और ज़्यादातर सब्जियाँ मैं कुकर के अंदर ही बनाती हूँ ताकि फटाफट बन जाए, ना ही तो बनाने वाले का टाइम वेस्ट हो ना ही देखने वाले का। तो आप भी इस तरीके से एक बार aalu ki sabji को ज़रूर बनाना, वो भी हरे प्याज के साथ, बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो बस मसालों को अच्छे तरीके से हमने यहाँ पे मिक्स कर दिया है और मसाले अच्छे से कोटेड भी हो चुके हैं आलू के साथ। तो बस अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम कम कर दिया है और कम फ्लेम पे मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। अब बारी आती है टमाटर की, क्योंकि टमाटर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आलू का जो कॉम्बिनेशन होता है ना, वो टमाटर और हरी मिर्ची के साथ सबसे ज़्यादा होता है और एक प्याज के साथ भी बहुत अच्छा होता है। तो बस टमाटर डाल देंगे, क्योंकि टमाटर नहीं डालते हैं तो सब्ज़ी में इतना अच्छा टेस्ट नहीं आ पाता है, तो इसलिए हर सब्ज़ी में टमाटर डालते ही हैं। तो बस हमने यहाँ पे टमाटर डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया और काफ़ी अच्छे से सभी सब्जियाँ मसालों के साथ मिक्स हो चुकी है। तो बस अब बारी आती है यहाँ पे लहसुन के पेस्ट की। तो मैंने क्या किया, जो मिट्टी वाली कुंडी थी उसमें लहसुन कूट के और इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो बस लहसुन को भी अच्छे से मिक्स कर दिया है और बारी आती है पानी की, तो थोड़ा सा पानी डाल दूँगी क्योंकि ग्रेवी के बिना तो सब कुछ अधूरा ही रहता है। तो मैंने एक गिलास पानी डाल के और पानी को भी फटाफट से अच्छे से मिक्स कर दिया है। और ये देखिए, बस इतना ही इसमें रखना चाहूँगी मैं यहाँ पे ग्रेवी। तो मैंने यहाँ पे बस ग्रेवी हमें इतनी रखनी है कि आलू डूब जाए, क्योंकि जैसे आलू पकते हैं ना तो वो पानी को सोखते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ग्रेवी पानी इतना डाला है कि आलू अच्छे से डूब जाए। ऊपर से लगाया ढक्कन कुकर के और लगने देते हैं दो सीटी। सिर्फ दो ही सीटी लगाऊँगी क्योंकि मुझे अंदाज़ा लग जा लग रहा है, मतलब लग गया है, क्योंकि इस कुकर में बार बार बनाती हूँ ना तो दो सीटी में आराम से आलू पक जाते हैं। ज़्यादा नहीं लगानी। कुकर का ढक्कन हटाते हैं और ऊपर से डाल देते हैं इसके अंदर हरा प्याज। और ये देखिए फ्रेंड्स, हरा प्याज डालते ही हमें गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑफ कर देना है। इस बात का खास ख्याल रखना है क्योंकि हरा प्याज को हमें पकाना नहीं है। और फिर देखना फ्रेंड्स, आपके जो आलू की और हरे प्याज की सब्ज़ी है कितनी शानदार बनती है और बहुत अच्छी खुशबू आने लग जाती है जब भी हम इसके अंदर हरा प्याज ऐड करते हैं। बस यही है कि हरे प्याज को हमें पकाना नहीं है, हरे प्याज डालते ही हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। और ये देखिए काफ़ी अच्छी सब्ज़ी हमारी यहाँ पे बनके तैयार हो चुकी है। तो ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।